हेलो फ्रेंड्स, मैं जोगेंद्र कटारिया एक बार फिर से आपके अपने channel Santosh dog world two dogs lover में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। और हम आज आपके लिए तीन वीडियो एक साथ लेकर के आए हैं। हाँ जी, तीन वीडियो। फर्स्ट जो वीडियो bull mastiff के बारे में, सेकंड वीडियो जो है dalmition डॉग के बारे में, और थर्ड वीडियो great Dane, हाँ जी, great Dane के बारे में है। तो हम पहले bull mastiff के बारे में बात कर लेते हैं। Bull mastiff जो डॉग है इसकी थोड़ी सी बेसिक ही नॉलेज ले लेते हैं। अगर bull mastiff डॉग की हम बात करें तो पहले दोस्तों इसके ओरिजिन की बात करें तो इसका ओरिजिन जो है वो है यूके से, ठीक है। और जो इसकी स्पेशलिस्टिलिटी है ये काफ़ी लॉयल, ब्रेव, क्विट और फियरलेस होता है। फैमिलियर डॉग है, काफ़ी फैमिलियर डॉग है। चिल्ड्रन के साथ भी रह सकते हैं, परंतु जो बट जो ज़्यादा छोटे बच्चे हैं उनके साथ इनको ना ही रखें तो अच्छा है। और ये जो bull mastiff ब्रीड है सर, ये मीडियम साइज़ और मीडियम साइज़ के फ्लैट और मीडियम साइज़ के हाउसेज में भी अच्छी तरह से रह सकती है। ओनर के प्रति काफ़ी वफादार होती हैं और अपनी फैमिली को प्रोटेक्टिव करने के लिए भी ये ब्रीड बहुत शानदार है। अगर ये अपनी फैमिली के ओनर की फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना इनको बड़ा अच्छा लगता है। ये दोस्तों बहुत ही अच्छी गार्ड डॉग भी है, परंतु चाइल्डहुड से ही इनको अगर सोशलाइज किया जाए तो ये कोई ज़्यादा डेंजरस नहीं है। तो अब इनके थोड़ा हम वेट वगैरह की बात कर लेते हैं। जो इनका वेट होता है दोस्तों वो होता है पचास से फिफ्टी से फिफ्टी नाइन के जी मेल का, और जो फीमेल की अगर बात करें तो फोर्टी फाइव के जी से फिफ्टी फोर के जी वेट होता है फीमेल का। हाइट की बात करें तो हाइट होती है इनकी सिक्सटी फोर सेंटीमीटर से सिक्सटी एट सेंटीमीटर, और फीमेल की बात करें तो सिक्सटी वन सेंटीमीटर से sixty six metre, sixty six metre. Life span जो होता है आठ से दस साल। पर जो लाइफ स्पैन होता है मेरे अकॉर्डिंग तो, अगर ये मेरी अपनी राय है सर, ये आपके फूड पे भी डिपेंड करता है कि उसको आप फूड क्या दे रहे हो। ओरिजिन इसका यूके से ही है। तो अब बात कर लेते हैं वीडियो के बारे में। तो ये जो वीडियो है ये आई है दिल्ली से, हाँ जी, देश की राजधानी दिल्ली से। Bull mastiff के दो मेल और चार फीमेल अवेलेबल हैं दिल्ली में। और <clears throat> ओनर की जो लोकेशन है वो दिल्ली है। दो मेल चार फीमेल अवेलेबल हैं।
तो अगर आप इस डॉग को लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओनर का नंबर आपको दे दूँगा। तो क्वालिटी आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार क्वालिटी है। तो दो मेल, चार फीमेल जो कि अवेलेबल है दिल्ली में। क्वालिटी शानदार है, बच्चों की जो एज है, आज थर्टी फाइव डेज़ हो गया। थर्टी फाइव की एज में भी देखिए आप बच्चे कितने शानदार लग रहे हैं। तो आप फ़ोन उठाइए और ओनर को कांटेक्ट कीजिए। एक यूनिक ब्रीड अडॉप्शन के लिए आप ओनर से जल्दी से जल्दी कांटेक्ट करें। तो bull mastiff ये जो डॉग हैं, और मेरे हिसाब से बीस इन्होंने जो मेल का प्राइस बताया ट्वेंटी थाउज़ेंड और फीमेल का बताया फिफ्टीन थाउज़ेंड। प्राइस एकदम वर्थ है, आप नेगोशिएट कराने की पूरी कोशिश कीजिए। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप ओनर से कितना प्राइस नेगोशिएट कर सकते हैं। तो अब दोस्तों आप कॉल लगाइए ओनर को। तो अब हम बात करते हैं अपनी दूसरी वीडियो के बारे में। हाँ जी, हमारी जो दूसरी वीडियो है dalmition. हाँ जी, dalmition, ये देखिए आप सामने ओनर की जो लोकेशन है इनकी भी दिल्ली है। इनके पास जो है तीन मेल सर और एक फीमेल अवेलेबल है। ठीक है सर। और ये जो ओनर ने इनकी एज है जो dalmition puppy की, ये हो चुकी है आज की डेट में फोर्टीन डेज़। फोर्टीन डेज़ के बच्चे हैं और ओनर की लोकेशन दिल्ली है। ओनर ने जो प्राइस बताया वो भी काफ़ी रीजनेबल है, काफ़ी वर्थ प्राइस है। ओनर ने प्राइस बताया मेल के लिए sir eight thousand and female के लिए सिक्स थाउजेंड। मैं एक बार फिर रिपीट करता हूँ, मेल के लिए एट थाउजेंड, फीमेल के लिए सिक्स थाउजेंड। आप नेगोशिएट कराने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा, वो आप पे डिपेंड है कि आप कितना कम करा सकते हैं। हाँ दोस्तों, डिलीवरी के चक्कर में बिल्कुल मत पड़ना। जो सारे फ्रॉड, स्कैम, फोर्जरी वगैरह जो होते हैं ये ऑनलाइन ऑनलाइन उससे ही होते हैं। तो आप, मेरा मानना है घर पर जाकर ही ओनर के ये डॉग ले तो बेहतर होगा। तो दोस्तों हम अब तीसरे वीडियो के अपने बारे में बात कर ले। तीसरी वीडियो जो कि great Dane puppies. हाँ जी सर, पहले मैं ओनर के पास मेल और फीमेल दोनों ही अवेलेबल थे, बट ये अब सेल हो चुके हैं। और जो ओनर के पास जो है, ओनर के पास है वो great Dane, बस इनके पास एक फीमेल ही बची हुई है। हाँ जी, तो यूनिक ब्रीड है काफ़ी, great Dane काफ़ी लार्जेस्ट ब्रीड डॉग ब्रीड है। इनका जर्मनी से ओरिजाइन है और life span eight to ten year है। काफ़ी फ्रेंडली है अगर इनको सोशलाइज किया जाए तो। अगर एक यूनिक ब्रीड पालना चाहते तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और जो ओनर ने इसका प्राइस बताया है ओनर ने इसका प्राइस तो नहीं बताया तो आप उनसे वो डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। ये तीनों ही जो वीडियो हमने डाली है, एक ही ओनर के पास है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका नंबर दे दूँगा, आप उनको कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो please like, share, comment and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दें, जिससे होगा ये कि आपको मेरे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और दोस्तों जाते जाते अगर आप भी मेरे चैनल पर अपने किसी डॉग या पप्पी की वीडियो डलवाना चाहते हैं तो आप मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। सेकंड वाला नंबर जो होगा वो सर मेरा होगा, फर्स्ट वाला जो होगा ओनर का होगा, तो आप ओनर से कांटेक्ट करना, आप मुझसे कांटेक्ट करना तो आप किसी वीडियो में सेल परचेज नहीं करता, मैं सर ऐड डालता हूँ बस। Thank you sir for watching.